नमस्कार, आप देख रहे हैं के एम न्यूज और मैं हूं आपके साथ कृष्ण मुरारी प्रजापति। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए और हम बात करें मथुरा लोकसभा क्षेत्र की, तो यहां 16 प्रत्याशियों ने अपना नामांकन दाखिल किया है, जिसमें बीजेपी से सांसद हेमा मालिनी जी, गठबंधन से मुकेश सिंह धनगर, बीएसपी से सुरेश चौधरी एवं बाकी निर्दलीय प्रत्याशी शामिल हैं, जो बताते हैं या जिनके नामांकन करने से लगता है कि लोग हेमा मालिनी जी के कार्यकाल से कितने नाराज हैं। खैर, ये तो वक्त बताएगा कि लोग हेमा मालिनी जी को एक बार पुनः मथुरा की बागडोर सौंपते हैं या आपकी बार हेमा मालिनी जी की हैट्रिक जो है चूक जाती है। क्या रहेगी वजह, ये तो बाद में पता चलेगा चुनावों के बाद। लेकिन फिलहाल ऐसा लग रहा है कि जिन 16 प्रत्याशियों ने, जिनमें से 13 प्रत्याशी निर्दलीय हैं, आखिर इन 13 प्रत्याशियों के निर्दलीय नामांकन करने की क्या आवश्यकता पड़ी? इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं लोग पार्टियों से नाराज हैं या हेमा मालिनी जी ने जिस प्रकार से 10 वर्ष मथुरा में शासन किया है, उन्होंने जो है मथुरा को समय नहीं दिया है, इस ये वजह भी महत्वपूर्ण मानी जा सकती है। हम पूरी जानकारी मथुरा लोकसभा क्षेत्र की आपके लिए लाते रहेंगे, तो आप बने रहना के एम न्यूज के साथ। धन्यवाद।